उत्तर प्रदेश में नौ सीटों पर उपचुनाव है, लेकिन राजनीति शुरू हो गई है। साफ तौर से आ, मुस्लिम वोटर्स को लेकर एक तरीके से आयोग को पत्र लिखा समाजवादी पार्टी ने और कहा है कि कहीं ना कहीं पुलिस उनकी चेकिंग ना करे जिससे कि वो वोट नहीं दे पाती। हमारे साथ प्रमोद तिवारी जी मौजूद है, सीनियर नेता हैं कांग्रेस के। सर, जिस तरीके से ये पूरा वोट को लेकर कहा गया है, समाजवादी आयोग को पत्र भी लिखा है और कहा है कि मुस्लिम को जो चेक करते हैं पुलिस, वो कहीं ना कहीं उनको
समाजवादी पार्टी को जो कट अनुभव पिछली बार रामपुर और जगहों पे हुआ था, उसको मद्देनजर रखते हुए ये बात कही है। मेरा बहुत स्पष्ट कहना है, चुनाव में ज्यादा से ज्यादा मतदान हो, निष्पक्ष चुनाव सिर्फ हो ही नहीं, दिखना भी चाहिए कि निष्पक्ष हो। जिस तरह बहुत से क्षेत्रों में जहां अल्पसंख्यक वर्ग के लोग पिछड़े दलित रहते थे, वहां जिस तरह उनको रोका गया मतदान करने से, उसी को मद्देनजर रख के ये बात कही गई है। election commission ने भी डायरेक्टिव दिया है, उनका भी अपना दृष्टिकोण है, उनका भी अपना नजरिया है कि पुलिस आइडेंटिटी कार्ड ना चेक करे, पुलिस आधार कार्ड ना चेक करे। तो ये काम जिसका है जो वो करे, पुलिस सुरक्षा देखे, पुलिस अपना काम करे और जो अंदर मतदान अधिकारी है, जो उससे जुड़ा हुआ स्टाफ है, वो अपना काम देखे। इसके पीछे उद्देश्य है अल्पसंख्यक, दलित, पिछड़ा, कमजोर तबका समाज का, वो निष्पक्ष मतदान कर सके, इसीलिए ये पत्र लिखा गया है।
बीजेपी का मानना है संवैधानिक संस्थाओं पर सवाल नहीं उठाना चाहिए, प्रश्न चिन्ह नहीं उठाना चाहिए और ये कांग्रेस और सपा की हमेशा से मोनोपोली रही है।
ये काम भाजपा भी जब विरोध पक्ष में थी करती थी। आज हमें वो सीख न दें, सिखाएं न। आंखों के सामने जो कुछ हो रहा है, हर जगह चुनाव में भाजपा अपने संवैधानिक संस्थाओं का, अपने संगठन का, अपने कर्मचारियों का भरपूर दुरुपयोग करती है, ये मैं दावे से कह रहा हूं। और इसीलिए चुनाव जीतने के लिए वो नियम कानून का पालन नहीं करती है। मैं इसको बहुत ही दृढ़ता से पिछले चुनाव के अनुभव के आधार पर कह रहा हूं और मैं इस पर कायम हूं।
साफ तौर से कहा गया है कि अखिलेश और राहुल गांधी मिलकर जिस तरीके से बीजेपी की खाट खड़ी कर देंगे, स्टेटमेंट आता है। कहीं ना कहीं जयंत चौधरी जब इस बात में बोलते हैं कि बीजेपी इस बार खटाखट खटाखट करके।
जयंत चौधरी को तो नैतिक साहस नहीं होना चाहिए। समाजवादी पार्टी के मतों के सहारे वो राज्यसभा में बैठे हैं। राज्यसभा में अगर वो पहले जरा भी नैतिकता है तो उन्हें त्यागपत्र देना चाहिए। बहुमत है, जहां गए हैं चुन के आए, लेकिन समाजवादी पार्टी के वोटों के सहारे जीत के जाएं और उसके बाद इस तरह की बात शोभा नहीं देती उनको। जहां तक बात चुनाव जीतने और हारने की है, पिछले चुनाव अभी बहुत दिन नहीं बीते हैं, अप्रैल मई जून में हुए थे। वहां राहुल गांधी और अखिलेश की जोड़ी ने भाजपा को हैसियत दिखा दी थी, किनारे खड़ा कर दिया था, औकात बता दी थी। इस चुनाव में भी यही होगा।
अब किस तरीके से अलायंस के साथ मिलकर इस बार चुनाव लड़ेगी और कितनी सीटों पर आपको लगता है कि समाजवादी पार्टी और कांग्रेस दोनों मिलकर जीत दर्ज करेंगे?
देखिए, जहां तक उपचुनाव का सवाल है, यहाँ नौ सीट पे हम उनको समर्थन दे रहे हैं। सारे प्रत्याशी इंडिया गठबंधन के हैं, समाजवादी पार्टी के चुनाव चिन्ह पर लड़ रहा है।
साफ तौर से प्रमोद तिवारी जी का मानना है कि समाजवादी पार्टी और कांग्रेस इंडिया अलायंस के साथ में सीट नौ सीटों पर सीट दर्ज करेगी और कहीं ना कहीं बीजेपी खुद ही जो कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशन है उनका दुरुपयोग करती आई है और दूसरों पर आरोप लगा रही है। लखनऊ से कैमरा पर्सन गौरव गुप्ता के साथ ashish shrivastava, आज तक।